राम राम। Kartik Mahatmya चौदवा अध्याय। नारद जी बोली, तब दैत्य नंदीश्वर, गणेश जी और स्वामी कार्तिकेय आदि शिवजी के गणों को देखकर लड़ाई के लिए दौड़ पड़े। कालनेमी नंदीश्वर के पास, शुंभ गणेश जी के पास और निशुंभ स्वामी कार्तिकेय के पास कवच धारण करके युद्ध के लिए गए। निशुंभ ने स्वामी कार्तिक के हृदय में पांच बाण मारे, तब वह मूर्छित होकर भूमि पर क्रोधित होकर गिर गया। कार्तिकेय शक्ति को उठाना चाहते ही थे कि निशुंभ ने अपनी शक्ति से उसकी शक्ति काट दी। नंदीश्वर ने कालनेमी को बाणों से भेद दिया। सात बाणों से घोड़ा, धनुष और सारथी काट दिए। कालनेमी ने भी क्रोधित होकर नंदी का धनुष काट दिया। तब नंदी ने कालनेमी की छाती में त्रिशूल मारा, जिससे उसका हृदय बिंद गया। घायल कालनेमी क्रोधित होकर पर्वत खंडों को उखाड़कर उससे नंदी को गिरा दिया। शुंभ अपने रथ में बैठकर गणेश जी मूषक पर बैठकर आमने सामने आए और आपस में लड़ने लगे। गणेश जी ने एक बाण शुंभ के हृदय में और तीन बाण उसके सारथी को मारकर पृथ्वी पर गिरा दिया। तब शुंभ ने क्रोधित होकर गणेश जी के ऊपर बाणों की वर्षा की और तीन बाण गणेश जी व चूहे को मारे। बाणों से घायल होकर चूहा चलने में असमर्थ हो गया। तब गणेश जी चूहे से उतरकर पैदल ही लड़ने लगे। तब गणेश जी ने फरसा मारकर शुंभ को गिरा दिया और मूषक पर सवार हो गए। यह देख कालनेमी और निशुंभ ने गणेश जी के ऊपर बाणों की वर्षा शुरू कर दी। महाबली वीरभद्र भूतों को साथ लेकर गणेश जी को दुखी देखकर सहायता के लिए चल पड़े। कुष्मांड, भैरव, बैताल, पिशाच भी वीरभद्र के पीछे दौड़ पड़े। तब किलकिल शब्दों से, सिंह की गर्जना से और सेना के शब्द से पूरी पृथ्वी कांपने लगी। तब भूत पिशाच दौड़ कर आए और दैत्यों को खाने लगे, संग्राम में नाचने लगे। नंदीश्वर और स्वामी कार्तिकेय दोनों स्वस्थ होकर शीघ्र आए और संग्राम में अपने बाणों से दैत्यों को मारने लगे। पिशाचों द्वारा छिन्न भिन्न की हुई शिवजी के गणों द्वारा खाए हुए दैत्यों की सेना घबरा गई। तब जलंधर अपनी सेना को मरता हुआ देखकर बड़ी ध्वजा वाले रथ में बैठकर युद्ध भूमि में आया। उस समय शंख और रणभेरी बजने लगी, सिंहों की गर्जना होने लगी। जलंधर के बाणों से पृथ्वी और आकाश ऐसे ढक गए जैसे कोहरे से आकाश ढक जाता है। जलंधर ने पांच बाण गणेश जी को, नौ बाण नंदीश्वर को और बीस बाण से वीरभद्र को भेद दिया। तब कार्तिकेय ने जलंधर को अपनी शक्ति से भेद दिया, जिसके प्रहार से दैत्य व्याकुल हो गए। तब दैत्यराज ने क्रोधित होकर एक गदा स्वामी कार्तिकेय के मारी और कार्तिकेय पृथ्वी पर गिर पड़े। इसी प्रकार शीघ्र ही गदा प्रहार से नंदी को भी पृथ्वी पर गिरा दिया। तब गणेश जी को बड़ा क्रोध आया और उन्होंने अपने फरसे से उसकी गदा काट डाली। वीरभद्र ने तीन बाण दैत्यराज के मारे और सात बाणों से घोड़ा घोड़ा, ध्वजा, धनुष और छत्र काट कर गिरा दिए। तब जलंधर ने क्रोधित होकर एक दारुण शक्ति से गणेश जी को भी गिरा दिया और आप दूसरे रथ में बैठ गया। इसके बाद वीरभद्र और जलंधर सूर्य के समान तेजस्वी आपस में लड़ने लगे। वीरभद्र ने बाणों से उसके घोड़े व धनुष काट दिए। तब जलंधर परिघ लेकर दौड़ा। नारद जी बोले, उस दैत्य ने परिघ का प्रहार वीरभद्र के मस्तक पर मारा। सिर से रक्त बहने लगा और वीरभद्र भूमि पर गिर पड़ा। इति Kartik Mahatmya चौदवा अध्याय।